हेलो गाइस, चलिए आज aaloo chane ki subji बनाते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही झटपट बन जाएगी। तो सबसे पहले मैंने आलू और चने इन दोनों को कुकर में एक साथ डाल के करीबन चार से पाँच सीटी लगा दी। और मैंने एक बड़ा प्याज, एक टमाटर, कुछ लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्ची इनको काट के साइड में रख दिया। उसके बाद कढ़ाई गरम की, उसमें जीरा और काली मिर्च और एक लाल मिर्च डाल और तेज़पत्ता डालकर मैंने अच्छे से तड़का लगा दिया। उसके बाद मैंने इसमें प्याज और हरी मिर्ची डाली और लहसुन की कलियाँ डाल दी और टमाटर डाल दिए। इन सबको एक साथ आपको फ्राई करना है। उसके बाद फ्राई करके आपको साइड में रख देना है। फिर कढ़ाई में वापस से तड़का देना है जीरा का और जो हमने फ्राई किया था ना उसका पेस्ट बना लेना है और फिर उसको कढ़ाई में डाल देना है। और घर के बहुत ही बेसिक मसाले जैसे धनिया, हल्दी और लाल मिर्च और गरम मसाला, इन्हें डालकर जो आपने आलू और चने बॉईल किए थे इन सबको फ्राई कर दीजिए और अपने स्वाद अनुसार नमक डालिए। उसके बाद जब ये फ्राई हो जाए तो इसमें एक गिलास पानी डाल दीजिए और एक उबाल आने तक इसको पकाइए और फिर आपकी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी।